फिल्मों के चैन को लेकर अब अधिक सा जग हो गई हूं कि आरा आडवानी 2014 में फगली से अभिने के चेतर में कदम रखने वाली अभिनेतरी कि आरा आडवानी का अरा आडवानी आकरी बार एमेस धोनी दे अन्न टोल्ड स्टोरी और मशीन जैसी फिल्म में दिखाई दी थी लेकिन फिल्म निर्माता करण जोहर की लस्ट स्टोरीज से उन्हें अधिक तवज्जो मिली है लस्ट स्टोरीज में अपने किरदार से सब का ध्यान अपनी और खींचने वाली अभिनेतरी कि आरा आडवानी का कहना है कि वे फिल्मों के चैन को लेकर अधिक जिम्मदार हो गई हैं और पहले से अधिक प्रेरित हैं मीडिया से बाचीत के दोरान जब उनसे पूछा गया कि लस्ट स्टोरीज के बाद वे हब सामगरी पर ज्यादा ध्यान देंगी तो इसके जवाब में एक ट्रेस ने कहा मैं अब फिल्मों के चैन को लेकर अधिक जिम्मदारी महसूस करने लगी हूँ मैंने अब और मेहनत से काम करने और उसे पूरा करने का संकल्प लिया है मैं उन लोगों को गर्व महसूस कराना जाती हूँ जिन्होंने मुझ पर भरोसा किया है क्यारा ने कहा मुझे लगता है कि सिनेमा समाज का प्रतिबिम्ध है जो कुछ भी दिखाया जा रहा है वह उस माहौल के कारण है जिसमें हम रह रहे हैं यह प्रासंगिक सामिक और निश्चत रूप से उन लोगों को प्रभावित कर रहा है जो इन परिस्तितियों से कहीं भी संबंदित हो सकते हैं अपने करियर की सफलता से खुष होने के सवाल पर उन्होंने कहा मुझे लगता है कि जीवन में सबसे महत्वपून बाद खुष होना है अगर आप खुष हैं तो यह आपके द्वारा किये गए सभी कारियों में दिख जाएगा मुझे जो ये वहसास हुआ वह यह कि जब मैं काम पर हूँ तो मैं सबसे ज्यादा खुश हूँ क्योंकि मैं खुद को मौके का फायदा उठाने के लिए तयार रखती हूँ फिल्मों की बात करें तो फिल्हाल की आराव के पास अब अक्षे कुमार अभिनीत गुड्नियू जो और करण जोहर की कलंग जैसी फिल्मे है कलंग पे वे संजे दत्त के साथ दिखाई देंगी